कोशिश करके देखो। Give it a shot, give it a try, take a crack at it, have a go at it. तो देखा कितने सारे तरीके हैं इसी बात को कहने के। आराम से बैठ जाइए और देखिए इस वीडियो को, क्योंकि इस वीडियो में आप सीखेंगे कुछ कैजुअल तरीके English में बात करने के। जब हम नेचुरली बात करते हैं तो हम किस तरीके से English बोलते हैं वो आप इस वीडियो से सीखेंगे। हर एक बात को कहने के मैं आपको दो तीन तरीके बताऊंगा जो कैजुअल तरीके होंगे। I am gonna teach you how to talk in English informally. मैं आपके साथ हूँ। जब आप किसी से ऐसा कहते हैं कि चिंता मत करो, मैं तो आपके साथ ही हूँ, English में कहो I am with you, I got your back, I got your back, I am here for you, I am here for you, you can lean on me, you can lean on me, I got your back, I got your back, I am here for you, I am with you, you can lean on me. बंद कर अब अपना मुंह चलाना। मुंह चलाया जा रहा है, बोले जा रहा है। जब हम गुस्से में होते हैं तो कहते हैं शट द हेल अप। याद रखना है, बहुत इनफॉर्मल तरीका है बोलने का, बट नेचुरली ऐसे बोलते हैं गुस्से में, shut the hell up, zip it okay, zip it okay, pipe down now, pipe down, button your lip, button your lip. इसमें से आप कुछ भी कहो उसका मतलब है कि आप रूडली किसी को बोल रहे हो चुप कर, अब मुंह बंद कर, अपनी चोंच बंद कर। जैसे हम हिंदी में अलग अलग तरीकों से बोलते हैं तो English में बोल रहे हैं। ये रूड तरीके हैं, इनफॉर्मल तरीके हैं बोलने के, मैं बता रहा हूँ आपको अगेन एंड अगेन। भाड़ में जाए वो, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। Screw him, screw him, to hell with him, brush him off, brush him off, उसको साइड कर, हटा उसे, हटा उससे, मुझे कोई मतलब नहीं, हटा उसे, brush him off, screw him, to hell with him. तो जब भी आपको कुछ ऐसी चीज़ बोलनी हो कि वो भाड़ में जाए, screw him, to hell with him, तो जब कोई गुस्से में होता है, बोलता है कि वो चीज़ भाड़ में जाए, टू हेल विद इट, आप बहुत बुरे हो। English में कहो you are a jerk, you are a jerk, you are quite rude, you know, you are quite rude, you know, you are obnoxious, you are obnoxious, बहुत खड़ूस हो आप। बहुत बैड वर्ड्स नहीं है ये। जब कोई आपकी बात नहीं सुन रहा है, अपनी चला रहा है, आपकी बात नहीं मान रहा है, आप ना बहुत बुरे हो। हम ऐसे बोलते हैं ना हिंदी में नॉर्मली, जैसे बच्चे बड़ों को बोलते हैं या एक वाइफ अपने हस्बैंड को बोलती है, आप ना बहुत बुरे हो, आप मेरी कभी नहीं सुनते, you are a jerk, you never listen to me. तो इस तरह की सिचुएशंस में आप ये बोल सकते हैं, you are a jerk, you are obnoxious. Obnoxious मतलब खड़ूस। मुझे धमकियां सुनना पसंद नहीं। English में कहेंगे I don't like to be threatened, I don't like to be threatened, I find threats pretty annoying, I find threats pretty annoying, I am not cool with threats, I am not cool with threats. See, this is how we speak naturally. I don't like to be threatened. I find threats pretty annoying. मुझे बहुत अनोइंग लगते हैं, मुझे बहुत गुस्सा आता है। Pretty annoying यानी काफ़ी annoying. I am not cool with threats, I don't like them. तुम भी बाकी लोगों जैसे ही हो।
You are like the rest of the people. You are like the rest of the people. Or you can say, you are like everyone else. You are like everybody else. You are like everybody else. आप भी बाकियों जैसे ही हो। वो देखा देखा सा लगता है। In English, he looks familiar. He looks familiar. It seems I've seen him somewhere. I've got a feeling I know him. I've got a feeling that I know him. जब भी आपको ऐसा कहना हो ना कि ऐसा लग रहा है मुझे, तो आप ऐसे बोल दो, I've got a feeling. मुझे ऐसा लग रहा है कि वो गुस्से में होगा। I've got a feeling he's angry. मुझे ऐसा लग रहा है कि कि कुछ बुरा होने वाला है। I've got a feeling something bad is gonna happen. मुझे ऐसा लग रहा है कि आप पास ज़रूर हो जाओगे। I've got a feeling you will definitely pass your exam. तो इस तरह से I've got a feeling. आप लोगों को भूख लगी है? आप लोगों को भूख लगी है? English में कहेंगे Are you folks hungry? Are you folks hungry? तो जो फोक्स है ना, ये वर्ड हम यूज कर सकते हैं जब हम इनफॉर्मली बात करते हैं। जैसे हम हिंदी में अलग अलग शब्द बोलते हैं ना, और यार भूख लगी आपको, तो यार बोल दिया हमने। आप लोगों को भूख लगी है? आप लोगों को भूख लगी है? और दोस्तों भूख लगी है? तो जब ऐसे बोलते हैं इनफॉर्मली तो English में फोक्स का यूज करेंगे। Are you folks hungry? Are you folks hungry? Anyone up for some food? Anyone up for some food? ये ऐसा कहने का तरीका होता है, इसका मतलब होता है कि कोई खाएगा खाना, कोई तैयार है, एनीवन अप। ये जो अप यहाँ पर है ना, इसका मतलब यहाँ पर रेडी है, कोई तैयार है खाना खाने के लिए, कोई खाएगा। जैसे अब मैं बाहर जा रहा हूँ, चलेगा कोई मेरे साथ? I am going out, anyone up for it? ऐसे मैं एक मूवी देखने वाला हूँ, देखेगा कोई? I am gonna watch a movie, anyone up for it? Actually ये शॉर्ट है, ये पूरा क्या है, is anyone up for it? But जब हम इनफॉर्मली बात कर रहे होते हैं तो हम ऐसे बात करते हैं, anyone up for some food? मैं डिनर करने वाला हूँ, करेगा कोई? I am gonna have dinner, anyone up for it? Anyone up for it? तो जब भी आपको पूछना हो लोगों से कि वो किसी चीज़ के लिए तैयार है, तो आप बोल दो is anyone up for it? Wanna grab a bite? Wanna grab a bite? तो देखो कैसे बोल रहे हैं ना, वाना ग्रैब अ बाइट, ऐसे शॉर्ट में बोलते हैं। ये पूरा सेंटेंस क्या है पता है? Do you want to grab a bite? But want to को शॉर्ट में वाना और डू बोला ही नहीं। Wanna grab a bite? Wanna grab a bite? खाओगे खाना? तो मतलब ये एक इनफॉर्मल तरीका है बात करने का। इस वीडियो में मैं आपको कैजुअल तरीके बता रहा हूँ बोलने के। वाना ग्रैब अ बाइट, ताकि आपको English बोलने में थोड़ा रेस्टलेसनेस फील ना हो, काफ़ी कंफर्ट लेवल हो उसमें। सिंपली बोलना है, जैसे हम हिंदी में बोलते हैं, हिंदी जब हम बोलते हैं तो एकदम कंफर्टेबल होकर बोलते हैं। It's like शब्द अपने आप मुंह से बाहर निकलते हैं। The same thing will happen अगर आप ये सीख जाएं कि कैजुअल तरीके से सिंपल वर्ड्स का यूज़ करके हम कैसे बोलते हैं। टफ, बहुत एडवांस्ड वर्ड्स की ज़रूरत नहीं होती है कम्युनिकेशन में, नॉर्मल कम्युनिकेशन में, कैजुअल कॉन्वर्सेशंस में।
समझाओ क्या हो रहा है, ये सब क्या हो रहा है बताओ मुझे। तो English में कहेंगे explain yourself. Explain yourself. ये कहने का मतलब है जब किसी ने कुछ किया है, आपको उस पर गुस्सा आ रहा है, आप पूछ रहे हो बताओ क्या चल रहा है यहाँ पे, सब कुछ क्या चल रहा है बताओ। Explain yourself. Give me the low down. Give me the low down. Low down मतलब give me the details, tell me everything, let me know what's happening, give me the low down, what's the deal here, what's the deal here. ये कहने का मतलब है यहाँ पे चल क्या रहा है, आखिर क्या हो रहा है बताओ, समझाओ मुझे। What's the deal here, what's the deal here, break it down for me, break it down for me. Break it down मतलब जो भी हो रहा है उसको ढंग से बताओ मुझे समझा के। Break it down for me, break it down for me. मुझसे कुछ मत छिपाओ, तो कहेंगे don't keep anything from me. Yes friends, हम हाइड का मतलब जानते हैं छुपाना, लेकिन कीप का एक ये मतलब भी होता है। अगर आप कहेंगे don't keep anything from me तो मतलब मुझसे कुछ मत छुपाओ। Hold nothing back, hold nothing back, कोई भी चीज मुझसे मत छुपाओ। Don't leave anything out, कुछ भी बात छोड़ो मत। Tell me everything, spill the beans, don't leave anything, don't leave anything out. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई है। इसी तरह से अपने English को इम्प्रूव करते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। बात करते हैं अगले video lesson में। Till then take care and bye.